आज जो मैं आपको मूवी एक्स्पेंट करने वाला हूँ इसका नाम है फ्रीडा और फ्रीडा कोहलो एक मैक्सिकन आर्टिस के लाइफ पर ये मूवी बेस्ट है ये मूवी उसके कॉंट्रवर्शल लाइफ पर बायाग्राफी है वीडियो स्टाट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना जातो अगर आप कोई वीडियो चलागता है प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रू कर दिजेगा बीना गिजी दरी के इस एक्स्पेंशन को स्टाट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारी मेन कैरेक्टर इसकाना में फ्रिडा इसे हम बेड उपर देख सकते हैं बेड उपर ही वो अपने एक्जिबिशन को देखने के लिए जा रही थी तो इसका रिजन क्या है इस मूवी में आगे हमें पता चलेगा इसके बाद मूवी फ्लैशबैक में जब फ्रिडा यंग थी तब से स्टार्ट होती है फ्रिडा अपने फ्रेंड्स को लेकर डियागो की पेंटिंग देखने के लिए जा रही थी डियागो उनकी युनिविसिटी में निूड पेंटिंग बना रहा था तो यही को देखने के लिए आए डियागो हमारा और एक मेन कैरेटर है पेंटिंग बनाते बनाते डियागो की वाइफ भी वहाई वह बहुत ही गुस्सा हो गए थी क्योंकि उसे लगा कि डियागो का इस मॉडल के साथ भी चक्कर है और एक्चुल में सिचुएशन ऐसे ही थी वाइफ की जाने के बाद उस मॉडल के साथ वह इंटिमेट होने लगता है फ्रिडा और उसके फ्रेंड से देख रहे थे तो उसे आवाज लगा कर डिस्टब करते यह उन पर चिलाया और यह सब भाग गया इसके बाद फ्रिडा अपने बाइफरेंड के साथ खुद के गर में इंटिमेट हो रही थी उसके सिस्टर टीना की शादी है तो आस-पास सारी तयारिया चल रही थी तभी वो अपने बाइफरेंड के साथ थी निकसिन में वो उसके फादर के साथ दिखती है उसके फादर एक बहुत अच्छे से फोटोग्राफर थे उन्हें हमेशा से एक बेटा चाहिए था तो फ्रीडा को एक बेटे की तरह ही वो ट्रीट करते थे वो एक फैमिल विक्चर ले रहे थे उसमें भी फ्रीडा एक लड़के की तरह ही ड्रेस अप हुई थे एक दिन जब फ्रीडा अपने बाइफरेंड के साथ स्कूल जा रही थे अचानक से गाड़ी में उसका एक्सिडन्ट हो गया इस एक्सिडन्ट में उसे बहुत चोट आई थे उसवर बहुत सारे ओपरेशन्स हुए डॉक्टर उसकी फैमिली से कहते हैं फ्रीडा अब चल नहीं पाएगी वो जब थोड़ी दिन बाद रिकवर हुई तो उसे घर लाया जाता है उसकी पूरी बोड़ी पर प्लास्टर था उसके फादर ने ठान लिया था फ्रीडा को फिर से वो अच्छा करकर ही रहेंगे इसके लिए उन्होंने बहुत सारे ओपरेशन्स की है इसमें उनके सब पैसे चले गए थे फ्रीडा हमेशा बेड़ पर ही होती है तो बाकी कुछ कर नहीं बाती है तो ड्राइंग करना वो स्टार्ट कर देती है एक दिन उसे उसका बॉइफ्रेंड मिलने के लिए वो उसे देखकर बहुत ही खुश थी इन्होंने कुछ बात दे की फिर वो आफ्रेंड ने कहा कि उसे अलग कंट्री में जाना पड़ेगा फ्रीडा भी हसी कुछ उसे जाने देती है उसे बहुत बुरा लगा था वो आफ्रेंड की जाने के बाद वो बहुत रूई फ्रिडा के फादर उसके पास आते थे उन्हें बहुत बुरा लगता था एक दिन फ्रिडा उसे गहती है कि आप हमेशा मुझसे क्वेशन पूछते थे तुम्हारा लाइफ में प्लान क्या है आज कल आप ऐसा कुछ भी नहीं पूछते फादर ने पूछा तो कहती है मुझे मेरे पेरों पर खड़ा होना है फिर से नॉर्मल बनना है आज फादर ने कैनवास और उसका स्टैंड फिडा के लिए बनवा दिया था यानि क्यों अपने बेड में अच्छी से पेंटिंग कर सके फिडा प्रैक्टिस करती गई और टाइम खुजरता गया उसकी हैल स्लोली स्लोली इंप्रू हुई और एक दिन अपने पेरों पर वो खड़ी हो जाती है उसके फैमिली यह देखकर बहुत खुश थी है थोड़े दिनों में उसे केन से चलना आने लग गया वो फिर डारेक्ली डियागो के पास पोश्चती है यह वही पेंटर है जिस हमने उसकी वाइफ पर चीट करती हुए उसे देखा था वो से नीचे बुला कर पोश्चती है कि मेरी पेंटिंग देखो मुझे बताओ क्या मैं इसे अर्न कर सकती हो क्या मैं एक अच्छी पेंटर हूँ डियागो कहता है जो रियल पेंटर होता है वो पेंटिंग को छोड़ कर और कुछ कर नहीं पाता अगर तुम्हें एक्च्वल में पेंटिंग अच्छी लगती है जो तुम आर्टिस बन जाओगे फ्रिडा कहती है मुझे इन सब बातों में इंटरेस नहीं है वो इन पेंटिंग को सेल करकर अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाहती है डियागो ने उसे उसकी पेंटिंग रखने के लिए कही बात में इसे उसने नोटिस किया तो उसे ये पेंटिंग बहुत अच्छी लगी वो फ्रिडा के घर पर आकर उसकी और भी पेंटिंग देखता है डियागो एक्च्छल में एक प्लेबॉय टाइप कैरेक्टर है उसके कौन टाइम में जो भी लड़की आती है तो उसके साथ वो इंटिमेट होता है फ्रिडा को डाउट आता है कि वो सिर्फ उसके साथ इंटिमेट होने के लिए तारिफ कर रहा है इसके बारे में उसे बुछती है तो गयता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है ये painting उसे सचमुच में अच्छी लगी है इसके बाद Diago Frida को एक party में लेकर गया जहाबर सब influential लोग और artist थे यहाबर Frida Diago की ex-wife से मिली Diago कुछ और लड़कियों के साथ था तो Frida और Diago की ex-wife ये दोनों बाते करते है Frida wonder कर रही थी कि Diago इतने सारी लड़कियों को attract कैसे करता है वो दिखने भी इतना खास नहीं है Diago की ex-wife कहती है कि वो हर लड़की में beauty ढूंडता है उनी beautiful नजरों से देखता है इसी वज़े से हर लड़की उसकी पागल हो जाती है ये movie का जो हमारा time period है 1907 से लेकर 1954 तक का है तब इटली में जो भी revolution चल रही थी इसलिए कर Diago उसका party में का एक friend इनमें debate होती है ये दोनों फिर एक drinking game खेलने लग जाते है गेम चलते चलते Frida ने bottle उठाई और पूरी वो कटक गई इसके बाद music सलता है और वहाँ के host के साथ वो dance करती है अट दे इंड उफिट उसने उसे kiss भी कर लिया था कुछ दिनों में Frida और Diago ये अच्छे friends बन गई थे ये दिने एक साथ थे तो Diago को उसे अपने studio में बुलाता है Frida कहे थी कि मैं तुमारे साथ intimate नहीं होना चाहती मुझे हमारे relationship सिर्फ professional रखनी है उसे इसे जादा बढ़ाना नहीं है Diago ने भी उसे promise किया कहा कि हम दोनों सिर्फ friends रहेंगे ये बात बोलने के बाद ही एक दूसरे को kiss कर लेते है अंदर जाकर एक दूसरे के साथ intimate हो गया इनका ये affair बहुत दिनों तक चला एक दूसरे के साथ बहुत ही खुश थे एक दिन Diago ने Frida से शादी के लिए पूछ लिया Frida उस पर विल्यू नहीं करती कहती है तुमारे औरेडी दो शादिया हो चुकी है तुम मुझसे भी faithful नहीं रह सकते Diago को भी ये बात मान लेता है शादी होने के बाद भी वो continuously cheat करता रहेगा Diago ने उसे पूछा क्या तुमारे लिए ये बात इतनी जादा important है Frida कहे थी कि नहीं सिर्म उसे loyal रहना उसने उसे हा कह दिया इन दोनों की शाद ही हो जाती है Frida की मदर इस बात से नारास थी उसे Diago उसके लिए अच्छा नहीं लगता जैसे कहां मैं पता है Frida का इलाज करने के लिए उसके फादर को बहुत सारे financial problems आये थे इनके loans वेगरा pay करने वे भी Diago उने help करता है marriage के party में Diago की friend ने toast किया वो गहती है कि शादी पागल लोगों के लिए होती है इनने पता ही नहीं एक दुसरी से कितना चगणने वाले हैं एक दुसरी की life है बरबात कर देंगे इन सब चीजों के बाद भी सब चीजे एइनोर करकर एक couple अगर साथ रहे तो इसे ही सही marriage कहा जाता है वो Diago और Frida को courage दिखाने के लिए congratulations करती है Diago की ex-wife बहुत ही जादा drunk हो गई वो गुसे मुझे से कहती है तुमने इस से शादी किये Frida की accident की वज़े से वो सही से चलनी पाती है उसका body shape भी थोड़ा सा अलग हो चुका है Diago की ex-wife बहुत जादा गुसा करकर वहाँ से चली गई ये सब चीज डियागो सिर्फ देख रहा था तो इस पर Frida को बहुत जादा गुसा आ गया वो उसे मनाने के लिए आता है Frida कहती है मेरी मदर कहती है तुम एक हाती की तरह हो पर elephant भी अपनी wife को protect करते है तुम दो वो भी नहीं करते है Frida beautiful और Diago इतना जादा fat है तो इस जोड़ी सही नहीं लगती Frida ने कहा कि लोग क्या कहेंगे Diago कहता है हम दोनों की जोड़ी पर सब लोग jealous होंगे इतना हम एक दुसरे से प्यार करेंगे सुबा होने पर Diago अपनी favorite dish का breakfast कर रहा था Frida पुछती है कि ये किसने बनाया Diago कहता है मेरी ex-wife मेरे बच्चों के साथ उपई रहती है वो मुझे देख कर गई थी Frida इस वर बहुत जादा घुसा हो गई उपर जाकर उसे कहती है तुम्हें क्या लगता है एक्स वाइफ Frida को जो Diago को डिशेश पसंद है ये वाना ना सिखाती है ex-wife ने कहा कि Diago सिर्फ अपने आप से प्यार करता है कभी भी वो किसी का भी अच्छा आजबन हो नहीं सकता Frida कहती है कि मैं देख लूँगी दिन Frida Diago की स्टूडियो में आई तो एक नूट मॉडल को ड्रॉ कर रहा था Frida को इस बात से ज़्यादा कुछ भी प्रॉल्म नहीं होती है इन दोनों को आज बहार जाने का प्लैन था Diago घर पर ज़रा लेट पोचा वो कुछ बहाना बना रहा था पर Frida ने जब उसे स्मेल किया तो उसे पता चल गया कि Diago उस मॉडल के साथ इंटिमेट हुआ था वो इस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होगे पर उसे चेंज नहीं कर सकते वो उसे कहती है कि हमें पार्टी में जाना है जल्दी से नहा कर आओ इस पार्टी में बहुत ज़्यादा ड्रंग हो गई थी एक आदमे Diago के साथ लड़ने लग गया था तो Frida खुद उसे बहुत मारती है Diago एक कम्यूनिस्ट पार्टी के लिए काम करता था पर जो अमिर लोग है उनके लिए पेंटिंग बनाता है आज Diago को ओफर मिला है अमिरिका में उसका पेंटिंग का एक्जिविशन होगा वहाँ पर उसे बहुत सारा काम मिल सकता है इसी वज़े से उसने अपनी पार्टी क्विट करती यह सब बात वो Frida को बताता है Frida को बुरा लगा Diago अब उसे दूर जाएगा पर Diago को कहता है तुम्हें भी मेरे साथ आना है इबात सुनकर Frida बहुत ही खुश थी Diago को अमेरिका में बहुत सारा फेंग मिला Frida कहती है कि जिस आदमे का एंबिशन होता है उसे अमेरिका में रिस्पेक्ट दिया जाता है Diago को यहाँ पर बहुत ही खुश था वह मस था और बहुत सारी लड़कियों के साथ इंटिमेट होता था Frida एक बाइसेक्शुल थी लड़कियों के साथ भी इंटिमेट होती थी अब Diago को उस पर चीट करता ही है तो वो भी लड़कियों के साथ सोती है वो एक लड़की के साथ intimate हुई जो already डियागों के साथ intimate हुई थी यह दोनों बात करते हैं तो लड़की फ्रिडा से पुछती है तुम डियागों का इस तरह से behavior किस तरह से accept करती हो फ्रिडा कहती है कि वो जो है वो है जब मैंने शादी की थी तो मुझे सब कुछ पता था अब मैं उसे change नहीं कर सकते डियागों के साथ फ्रिडा भी painting करती रहती थी एक दिन जब दोनों एक साथ है फ्रिडा न डियागों से कहा कि वो pregnant है डियागों वरीड था फ्रिडा का bone structure पूरी तरीके से बिगड़ा हुआ है उसे पूरी body में बेन होता है ऐसे में अगर वो pregnant है तो उसकी और बच्चे की दोनों की life को खत्रा है डियागों बच्चे के लिए मना कह रहा था फ्रिडा बहुत excited थी उसे बच्चा चाहिए था delivery successful हो की इसके chances बहुत ही कम थे और फ्रिडा के खुशे के लिए डियागों इस बात के लिए मान जाता है कुछ मंद स्पीत कहे और अचानक एक रात फ्रिडा को बहुत सारा bleeding होने लग गया उसे hospital में admit किया तो उसका miscarriage हो गया था वो होश में आने के बाद जब उसे news मिली तो बहुत जादा disturbed थे उसके dead baby को देखना चाहती थे इनी सब emotions को लेकर उसने एक heartbreaking painting बनाई डियागों ये देखकर बहुत रोता है वो फ्रिडा का बहुत अच्छे से खैल रखता है एक दिन फ्रिडा को लेटर मिला तो उसकी मदर की हालत बहुत जादा खराब थे वो अप बहुत बुरा लगा उसे लगा कि अपनी सिस्टर को सपोर्ट करने के लिए उसे यही होना चाहिए था फ्रिडा के फादर भी बहुत जाद दुखी थे फ्रिडा उन्हें सहारा देती है फादर कहते हैं मैं तुम्हारी मदर के साथ हमेशा जगड़ा करता था अब जब वो तो उसकी गार्डन का में खैल रख रहा हूँ वो अपनी वाइव से बहुत ही प्यार करते हैं इसके बाद ही फ्रिडा की मदर की डेथ होके अमेरिका में डियागो को एक बड़ा सा काम मिला था वाल पर पेंटिंग करने का एक काम था तो उस पर वो वर्ग अपना है डियागो के एक वर्गर ने इस वाल पर लेनिन का पिक्चर बना दिया था यह चीज़ बहुत ही ज्यादा कॉंट्रवर्शल होगी जिसके वाल थी उसने डियागो को बुलाया वो कहता है कि तुम्हें वो पिक्चर निकालना पड़ेगा डियागो ने कहा कि मेरे प्रिंस कर रहा था उसे यही रहना है यहां की लाइफस्टैल पसन है तो वंडर करता है उसे अपने पेंडिंग को मिटा देना चाहिए फिडा कहती है तुम जो भी करोगे और सही करोगे अब तक तुमने जो किया इससे कॉंट्रवर्सिस खड़ी होके लोग हमेशा तुम्हारा ना आ गई थी उसे फेस से अपनी कंट्री में वापस जाना है इस बात को लेकर इन में फाइट हुई और फेस से मैक्सिको में आ गए फ्रिडा के गर उसे मिलने के लिए उसकी सिस्टर आई वो अपने हस्बन के साथ नहीं है तो बहुत यह अकेला महिसूस करती है कभी-कभी उ रहती है अगर तुम्हें कुछ काम होगा तो यह सब चीज़े याद नहीं आएगी है तुम जराब इजी रहोगी है सिस्टर को भी यह बात सही लगी या को आज कल कुछ भी पेंट कर नहीं रहा था उसका पूरा स्टूडियो तैसनेस पड़ा हुआ था फ्रिडा फिर अप इस सब बातों को कोई भी मिनिंग नहीं था मैं प्यार तो तुमसे ही करता हूँ फ्रिडा कहती कि वो मेरी सिस्टर थी मैंने तुम्हें सिर्फ लॉयल रहने के लिए कहा था उसने कहा मेरे लाइफ में दो एक्सिटन्ट हुए है कार एक्सिटन्ट और तुमसे शादी करना अब फ्रिडा घर छोड़ कर एक दूसरी जगा पर रहे रही थी उसने अपना पूरा हुलियाई चेंज कर डाला वो ड्रंग हो जाती थी फ्रेंड्स को बुला कर घर में दीन रात पार्टी करती थी एक दिन डियागो की एक्सवाइब उसे मिलने के लिए उसकी ऐसा भाला तुम्हें कुछ जॉब ले लेना चाहिए यानि तुम अपने बिल्स पे कर सको अपने लाइफ को जारा कंट्रोल में ले सको फ्रिडा ने भी यही किया अपने कुछ पेंटिंग सेल करती और प्रोफेशनली पेंट करने लग एक दिन डियागो को फ्रिडा से हेल्प मांगन जहां वो सेफ रहेगा फ्रिडा डियागो पर गुस्सा थी पर उसने उसे बहुत रिक्वेस्ट की तो मान जाती है ट्रॉसकी फ्रिडा के घर पर आया उसके प्रोटेक्शन के लिए बहुत सारे लोग फ्रिडा के घर को प्रोटेक करते थे एक रात ये सब मिलकर डिनर करते निनर के बाद टिया को फिडा के साथ उसके रूम में जाना चाता था फिडा ने इसके लिए उसे मना कर दिया उसने अब तक उसे माफ नहीं किया ट्रॉसकी ने फिडा की जब मेंचिंग्स देखी तो उसे बहुत अच्छी लगी फ्रिडा को खुद के काम पर confidence नहीं था तो इसी वज़े से वो exhibition या अपनी painting जादा sale नहीं करती थी एक दिन ट्रॉसकी और फ्रिडा यह सब मिलकर pyramid देखने के लिए आए ट्रॉसकी ज़रा old है पर फिर भी यह pyramid चड़ना चाहता था फ्रिडा भी decide करती है जो सही से चलनी पाती है पर फिर भी यह pyramid चड़ेगी तो उसकी फ्रिडा से कहता है मेरे दोनों बेटों को मार दिया गया मैं जो यह जंग लड़ रहा हूँ मुझे पता है कि मैं इसमें हारने वाला हूँ पर फिर भी लड़ने के अलावा और क्या किया जाया मुझे पता नहीं उसने फ्रिडा को समझाया तुमारी जो paintings है इसमें यही पैन निकल कराता है तुमें लगता है तुमारी painting लोग को अच्छी नहीं लगेगी पर जो pain तुमारी painting में है यही pain बहुत सारे लोगों ने महसूस किया है इसके बाद जब यह दोनों घर पर आया तो एक दुसरे के साथ intimate हो जाते है इन दोनों की relationship आगे बढ़ रही थी पर रॉसकी की wife को यह सब बात पता चल गई वो अपनी wife को ज़्यादा hurt करना नहीं चाता था तो वहाँ से वो चला गया डियागो फ्रीडा से बुच्छता है ऐसा हुआ क्या फ्रीडा कहती है उसने अपनी wife के लिए अपनी खुद की खुशी sacrifice कर दी डियागो को सब कुछ पता चला तो फ्रीडा पर बहुत जादा गुश्सा था फ्रीडा गयती है जैसा तुम्हें अब लग रहा है वैसा मुझे हमेशा लगता था इसके बाद फ्रीडा को offer मिला और France में उसकी printing का exhibition होने वाला था तो वो भी वहाँ चली जाती है वहाँ जाकर बहुत मजे करती है अब फ्रीडा को डियागो से मिले हुए दस साल हो चुके है दस सालों में उसने realize किया कि उस सिर्फ डियागो से ही प्यार करती है यह चीज उसने later में भी लिकी है थोड़े समय बात जबे दोनों मिले तो डियाग उसे कहता है मुझे डिवास चाहिए हम दोनों के लिए यही करना सही होगा फ्रिडा कहती है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ पर डियाग को मानता नहीं डियाग को एक कम्यूनिस्ट था तो गवर्मेंट के खिलाव जाकर उसने कुछ गलाज चीज़े की थी वो इस कंट्री से भाग चुका था तो फ्रिडा से क्वेस्चन किये जाते है फ्रिडा कहती है कि वो मेरा अब हस्बन नहीं रहा फ्रिडा जादा ट्रबल में ना आए यही रिजन था कि डियाग को उसे डिवास लेना चाहता था डिवास हो जाने के बावजूद भी फ्रिडा को जेल में डाल दिया जाता है डियाग को को ये बाओ जब पता चली तो उसने गवर्मेंट पर बहुत زादा प्रेशा डाला फानली उन्हें फ्रिडा को फ्री करना ही पड़ता है फ्रिडा को जेल में रने के लिए उसकी शिस्टर आई हुई थी उसे सौरी कहती है फ्रिडा गहती है सब कुछ गलती मेरी ही थी है जो तुम्हें उसके बास भेजना ही नहीं चाहिए था अपनी सिस्टर के साथ उसकी रिलेशनशिप अब सही हो चुकी है जैसे ही फ्रिडा की थोड़ी सी एज बड़ी तो अपनी बॉड़ी में उसे बहुत जादा पेइन होता था उसकी हलत बहुत खराब थी जैल में रहने की वज़े से उसकी पेर की उंगलिया खराब हो गई थी डॉक्टरोस को वो काटनी बड़ी फ्रिडा की हलत के बारे में डियागो को पता चला तो उसके पास पहुच गया वो गहता है ये फ्लीज फिर से मुझसे शादी कर लो मुझे तुमारे साथ रहना है फ्रिडा कहती कि मुझे तुमारे रहम की जरूरत नहीं है मैं ट्रिंग करती हूँ स्वेर करते हो तुम मेरे साथ खुछ रहे नहीं सकते डियागो ने कहा कि तुम्हारी भी ना मैं बर्बात हो चुका हूँ मुझे तुम्हारी सबसे ज़्यादा जरूरत है फ्रीडा अब उसे एक्सेप्ट कर लेती है फ्रीडा की हालत खराब होती गई और सिर्फ अपने बेड में रहती थी उसका हमेशा से सपना था खुद की कंट्री में उसका एक्जिबिशन हो अब इस सपना उसका फाइनली कंप्लेट होने वाला है ये एक्जिबिशन देखने के लिए वो जाना चाहती थी पर डॉक्टर ने उसे मना किया था वो अपने बेड से ओड़ी भी नहीं सकती उसने फिर कुछ लोग की हेल्प ली और पुरे बेड के साथ एक्जिबिशन में पहुच आती है मूवी के फास में हमने जो सीन दिखा था ये वही सीन था एक रात फ्रिडा और डिया को एक दूसरे के साथ थे डिया को कहता है हमें एक साथ पच्ची साल हो चुके है उनकी वेडिंग अनिवरसरी टू विक्स में थी उससे पहले ही फ्रिडा ने उसे गिफ्ट दे दिया उसे नहीं लगता था कि वो अब दो विक्स भी जिन्दा रहेगी उसने कहा मुझे जमीन में मत गाड़ना मुझे जला देना वो फेस से एकी जगा पर नहीं लेटना चाती है इसलिए जलना चाती है इस सीचोईशन की भी उसने पेंटिंग बनाई थी इसके तुरंद बाद उसकी डेथ हो गए उसकी लाइफ में बहुत सारी हार्ड शेप थी पर हमेशा अपना जो भी पेंट था वो अपने काम में अपनी पेंटिंग में उडालती रही और इसी वज़े से उसकी पेंटिंग बहुत ज़्यादा फेमस हुए इसी तरीके से मुवी एंड होती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लिकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नाटिफिक्शन आयंकंदाओने मत भुलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुवी के साथ तो ते लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे हैं